Hello everyone, very welcome to all of you. आज हम लोग एंडोक्राइन सिस्टम का या Chemical Coordination and Control वाले चैप्टर का दूसरा लेक्चर पढ़ेंगे, ठीक है ना, जिसमें हम लोग अब जो पिट्यूटरी ग्लैंड्स है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो लेक्चर ये दूसरा रहेगा। इससे पहले हम लोगों ने पढ़ लिया था आप जो हाइपोथैलेमस है, केमिकल नेचर ऑफ द जो एंडोक्राइन ग्लैंड्स या hormones के केमिकल नेचर हम लोगों ने पढ़ा था, ठीक है। इसके अलावा हम लोगों ने एंडोक्राइन ग्लैंड्स की ओरिजिन को भी पढ़ा था। तो today I am going to discuss about the pituitary gland. So let us start with the pituitary gland, ठीक है। पिट्यूटरी ग्लैंड को हम लोग पढ़ेंगे। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि पिट्यूटरी ग्लैंड हाइपोथैलेमस के जस्ट नीचे प्रेजेंट होता है, इसीलिए इसको हम लोग और क्या कहते हैं, हाइपोफाइसिस ग्लैंड। क्या कहते हैं, हाइपोफाइसिस, हाइपोफाइसिस ग्लैंड कहते हैं। बच्चों एकदम ध्यान से समझना है आपको। ये ये भी आपके ब्रेन के डायनसेफेलॉन में जो हाइपोथैलेमस है उसके नीचे प्रेजेंट होता है। अच्छा, ये एक्चुअली इसकी लोकेशन कहाँ है, ये मटर के दाने के आकार का होता है या उससे भी छोटा होता है। सबसे स्मॉलेस्ट एंडोक्राइन ग्लैंड है। This is the smallest endocrine gland. तो ये सबसे स्मॉलेस्ट एंडोक्राइन ग्लैंड है। ओके, इसके अलावा आपको जानना, जब हम बोन पढ़ा रहे थे तो बोन में हमने आपको बताया था क्रेनियल बोन्स एट थी, उसमें एक स्फीनॉइड बोन थी। तो जो स्फीनॉइड बोन होती है ना, स्फीनॉइड बोन, उसके डिप्रेशन को, उसके डिप्रेशन को हम लोग कहते हैं सेल्ला टर्सिका। क्या कहते हैं, सेल्ला टर्सिका, ठीक है, सेल्ला टर्सिका। उसी में होती है ये पिट्यूटरी ग्लैंड, उसी डिप्रेशन में फिट रहता है, हाइपोथैलेमस से लटकता हुआ, और उसी डिप्रेशन में ये फिट होता है। इस तरीके की ये ग्लैंड होती है। This is the pituitary gland जो हाइपोथैलेमस से लटकी हुई होती है, और ये सेला टर्सिका जो स्फिनॉइड बोन है उसके डिप्रेशन में ये फिट होती है। यहाँ तक बात समझ में आ गई है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे कि याद रखना, बोन का नाम याद रखना, पिट्यूटरी ग्लैंड में तीन लोब होते हैं, बहुत ध्यान से इसको समझना है। तीन लोब हैं, एंटीरियर लोब, ओरिजिन वगैरह हमने आपको बता दिया है, anterior lobe, intermediate lobe, intermediate lobe और third is the posterior lobe. हमने बताया ये कि ये एडिनो हाइपोफाइसिस है, ये न्यूरो हाइपोफाइसिस है। न्यूरो क्यों है? क्योंकि यहाँ पे न्यूरॉन्स आए रहते हैं ना हाइपोथैलेमस से, Herring's body, supra optic nuclei, paraventricular nuclei, ये सब मैंने आपको पढ़ाया है। एंटीरियर पिट्यूटरी में दो लोब होते हैं जिसको हम कहते हैं पार्स डिस्टैलिस और ये एक होता है पार्स ट्यूबरो, ट्यूबरोसा, ट्यूबरोसा, ठीक है, pars tuberosa and pars distalis, intermedia, pars intermedia, pars intermedia, और इसको हम लोग कहते हैं पार्स नर्वोसा, क्योंकि ये नर्वस, टोटल नर्वस, अ, पार्ट है, इसलिए इसको हम पार्स। हालांकि ये इंटरमीडिएट लोब ह्यूमन में टोटली मर्ज होता है with the posterior pituitary, totally merged with posterior pituitary, posterior pituitary. मतलब ह्यूमन की अगर हम बात करें तो intermediate lobe is totally merged with the posterior pituitary, अलग से ये लोब देखने को नहीं मिलता है। अब हम एंटीरियर लोब के hormone को लिख देती हूँ मैं यहाँ पे, आपको पता ही है एंटीरियर लोब के hormone कौन-कौन से हैं। तो ये बात हमें बहुत अच्छे से पता है कि जो एंटीरियर लोब का hormone है, पहला hormone है ग्रोथ hormone, ठीक है ना, ग्रोथ hormone, या मैंने इसको जीएच लिख दिया। दूसरा थायराइड स्टिमुलेटिंग hormone, नाम बोल रही हूँ, एड्रीनोकॉर्टिकोट्रोपिक hormone, ओके, बहुत ध्यान से इसको समझना है, एड्रीनोकॉर्टिकोट्रोपिक hormone. इसके अलावा, इसके अलावा हमने अभी आपको बताया था एक दो तीन मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग hormone, प्रोलैक्टिन, ठीक है ना, प्रोलैक्टिन को हम लोग लैक्टोट्रोपिक hormone भी कहते हैं। क्या कहते हैं? लैक्टोट्रोपिक hormone, क्योंकि इसका टारगेट मैमरी ग्लैंड है। इसके अलावा गोनेडोट्रोपिक hormone, गोनेडोट्रोपिक hormone में एफएसएच है, फॉलिक्यूलर स्टिमुलेटिंग hormone, और S H, uh, sorry, L H है, ल्यूटिनाइजिंग hormone. बहुत ध्यान से मेरी बात को समझना है, बहुत ध्यान से समझना है। एंटीरियर पिट्यूटरी के जितने भी hormone हैं सबका एक फिक्स टारगेट है, सबका एक फिक्स टारगेट है। इसका टारगेट कौन है? गोनैड्स है। इसका टारगेट कौन है? मैमरी ग्लैंड है। इसका टारगेट कौन है? मेलानोसाइट्स है। देखिए बहुत ध्यान से समझिए इसको। इसका टारगेट कौन है? एड्रीनल कॉर्टेक्स है, एड्रीनल कॉर्टेक्स है। इसका टारगेट कौन है? थायराइड ग्लैंड है, ठीक है, थायराइड ग्लैंड है। लेकिन केवल ग्रोथ hormone एक ऐसा hormone है जिसका टारगेट है all cells of body, all cells of body. ये पॉइंट बहुत अच्छे से आपको याद रखना। तो कोई अगर आपसे पूछता है, कभी एग्जामिनर आपसे पूछता है कि एक ऐसे hormone का नाम बताओ जिसका टारगेट body का हर एक सेल है, that is the growth hormone, ठीक है ना, क्या होगा वो? Growth hormone. बाकी एंटीरियर पिट्यूटरी के सारे hormones का एक फिक्स टारगेट है। एक एक के बारे में देख लेते हैं हम लोग। कुछ कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बस चुपचाप बै-, बैठे रहिए, पेन कॉपी चलते रहनी चाहिए, ठीक है, हाथ हिलते रहना चाहिए, ध्यान से इसको समझना है, पेन चलते रहना चाहिए।
ग्रोथ hormone क्या करता है? देखिए ग्रोथ hormone, ये हमने बताया कि बॉडी की हर एक सेल्स जो है ना, ये इसके लिए आ, क्या होती हैं, ये इसका टारगेट क्या होता है, बॉडी का हर एक सेल्स है। ये ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है। ग्रोथ कैसे हो सकती है बताइए, ग्रोथ कैसे हो सकती है, ये क्या क्या कर सकता है? तो देखिए ये ग्लाइकोजिनोलाइसिस करता है। अब आप याद रखना, ग्लाइकोजिनोलाइसिस का मतलब ग्लाइकोजन को, ग्लाइकोजन सेल्स के अंदर क्या करता है, ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में ब्रेक करता है, तो सेल्स को क्या मिलेगी, एनर्जी मिलेगी। तो पहली चीज़ ये हो गई। दूसरी चीज़, ये increase permeability of cells, permeability of cells for amino acid, ताकि अमाइनो एसिड सेल के अंदर जाए और वहाँ पे प्रोटीन्स बन सके, ठीक है ना। इसके अलावा ये क्या करता है, मतलब सिंपल सा कहने का बात ये, कहने का मतलब ये है कि आ, ये जो है, या फिर हम कह सकते हैं लाइपोलाइसिस करता है, लिपोलाइसिस करता है। लिपोलाइसिस का मतलब जो एडिपोज टिश्यू में, एडिपोज टिश्यू आपको पता है कि जो हमारी एडिपोज टिश्यू है वहाँ पे लिपिड्स प्रेजेंट हैं, फैट्स डिपॉजिट होती हैं, और वहाँ से वो अगर लिपोलाइसिस करेगा, लिपोलाइसिस करेगा तो क्या टूटे, क्या मिलेगा, फैटी एसिड्स और ग्लिसरॉल मिलेंगे, और ये फैटी एसिड और ग्लिसरॉल किसको मिलेंगे, सेल्स को मिल जाएंगे। तो इस तरीके से ओवरऑल ग्रोथ करता है। मैं बस इतना समझा दे रही हूँ आपको, कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए कि बॉडी की हर एक सेल्स इसका टारगेट होती हैं, ठीक है ना। इनको हम लोग कहते हैं ग्रोथ hormone या सोमैटोट्रॉप्स भी कह सकते हैं, ठीक है, बात समझना। अब देखिए होता क्या है कि ये ये क्या करते हैं, ये क्या करते हैं, ये क्या करते हैं, बहुत ध्यान से आपको समझना है कि अगर इनका हाइपर सिक्रीशन हो गया और हाइपो सिक्रीशन हो गया तो क्या होगा। हाइपो सिक्रीशन हुआ और हाइपर सिक्रीशन हुआ तो क्या होगा, हाइपर सिक्रीशन हुआ तो क्या होगा, मतलब अगर ग्रोथ hormone कम सिक्रीट होगा तो देखिए अर्ली एज में, अर्ली एज में अगर ग्रोथ hormone कम सिक्रीट हो रहा है तो एक जो समस्या होती है वो क्या होती है, उसको हम लोग कहते हैं, उसको हम लोग कहते हैं मिजेट्स या ड्वार्फिज्म। अर्ली एज में अगर इसका कम सिक्रेशन होता है तो जो प्रॉब्लम आती है उसको हम लोग कहते हैं ड्वार्फिज्म। अब बच्चों एकदम ध्यान से आपको समझना, देखिए अर्ली एज में, क्योंकि क्योंकि मेरी बात ध्यान से सुनना है, हमारी जो अर्ली एज में जो ग्रोथ होती है, हमारी बॉडी की जितनी भी लॉन्ग बोन्स है ना, हमारी बॉडी की जितनी भी लॉन्ग बोन्स हैं वो हमारे हाइट को इंक्रीज़ करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं। उनमें अर्ली एज में जो बोन होती हैं उनमें एक बोन एंडिंग पे एक एपिफाइजल प्लेट होता है, उसकी वजह से बोन जो है अर्ली एज में लेंथ में इंक्रीज होती है। बाद में एपिफाइजियल प्लेट जो है वो डिजनरेट हो जाता है या वी कैन से सबसाइड हो जाता है, तो बाद में फिर जो ग्रोथ होती है वो विड्थ में होती है, ठीक है ना। तो कहने का मतलब ये है कि अर्ली एज में अगर ग्रोथ hormone की डिफिशियंसी हो गई तो हाइट नहीं बढ़ती है, इसको हम लोग कहते हैं पिट्यूटरी ड्वार्फिज्म। या ये यहाँ से जो जो बौने बनते हैं उनको हम लोग पिट्यूटरी ड्वार्फ कहते हैं, पिट्यूटरी ड्वार्फ कहते हैं, ठीक है। या फिर या फिर इसको मिडजेट्स कहते हैं, मिड मिडगेट्स कहते हैं, मिडगेट्स कहते हैं, ठीक है ना, मिडगेट्स याद रखना है। अर्ली एज में इस जैसे जो सर्कस ड्वार्फ होते हैं, एक बार ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया, तो जो सर्कस ड्वार्फ, सर्कस में जो बौने होते हैं वो पिट्यूटरी ड्वार्फ ही होते हैं, इनकी बस हाइट कम होती है। बहुत अच्छे से देखिए, ड्वार्फिज्म आपको दो जगह पढ़ने मिलेगा, एक थायरॉक्सिन की डिफिशियंसी से मिलेगा, एक पिट्यूटरी ग्रोथ hormone की डिफिशियंसी। जो क्रेटिनिस क्रेटिनि क्रेटिनिक होते हैं, क्रेटिनिज्म आप जो पढ़ेंगे, जो क्रेटिनिक होते हैं उन वो भी ड्वार्फ होते हैं, लेकिन वहाँ और यहाँ पे क्या अंतर होता है, ये केवल ड्वार्फ होते हैं, इनकी मेंटल कैपेसिटी बिल्कुल सही होती है, इनका रिप्रोडक्टिव एबिलिटी बिल्कुल सही होता है, लेकिन जो क्रिटिनिक्स होते हैं, क्रिटिक्स होते हैं, ठीक है, क्रेटिनिज्म जो होता है थायरॉक्सिन की कमी से, वो मेंटली रिटार्डेड होते हैं, वो स्टेराइल भी होते हैं, ठीक है। तो ये इनका सब कुछ नॉर्मल है, ये केवल हाइट इनकी कम होती है, ये आपको जानना होगा। मैं जितना बता रही हूँ उतना समझना। अगर इनका अर्ली एज में ही हाइपर सिक्रेशन हो गया भाई, तो बताइए बहुत जो बच्चा है काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो इन चाइल्ड या इन हम इन इन we can say in early age में, अर्ली एज में क्या हो जाएगा, जाइंटिज्म हो जाएगा, जाइंटिज्म, जाइंट, जाइंट ऐसे लिखते हैं ना, जाइंटिज्म, गिगेंटिज्म या जाइंटिज्म ऐसे कहते हैं। और अगर ये एडवांस एज की हम अब बात करें, एडवांस्ड एज में, तो वहाँ पे एक प्रॉब्लम ये होती है, यहाँ पे बोन काफ़ी लंबी हो जाती है, बोन काफ़ी लंबी हो जाती है, लेकिन एडवांस एज में ये जो आ, अगर ग्रोथ hormone का हाइपर सिक्रीशन होता है तो वहाँ पे बोन लंबी नहीं होती है, बस क्या होता है म्यूकस डिपोजिशन, या वी कैन से कि यहाँ पे बोन जो स्किन है उसके पीछे म्यूकस का डिपोजिशन डिपोजिशन हो जाता है, इसको हम लोग कहते हैं एक्रोमेगैली। क्या कहते हैं, एक्रोमेगैली, जिसमें गोरिल्ला लाइक अपीयरेंस, जिसको गोरिल्ला लाइक अपीयरेंस, जो आपको बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना है, नीट के हिसाब से पढ़ना है, तो मैं आपको बता दे रही हूँ। तो this is all about the growth hormone. Second hormone है हमारा, सेकेंड hormone है हमारा that is the thyroid stimulating hormone. बच्चों बहुत ध्यान से देखना, थायराइड स्टिमुलेटिंग hormone, इसका इसका टारगेट कौन है, इसका टारगेट है thyroid gland, Thyroid gland. और ये थायराइड ग्लैंड से, थायराइड ग्लैंड को स्टिमुलेट करते हैं, stimulate to produce, to produce iodised hormone. बताइए, हमने स्टार्टिंग में आपको बताया था कि थायराइड ग्लैंड से दो हार्मोन, आयोडाइज्ड और नॉन आयोडाइज्ड। आयोडाइज्ड हार्मोन कौन है? T three and T four. Non iodised hormone कौन है? Calcitonin. तो thyroid stimulating hormone thyroid gland को स्टिमुलेट करते हैं आयोडाइज्ड हार्मोन को रिलीज करने के लिए। चलिए दूसरा है adrenocorticotropic hormone. Adrenocorticotropic hormone, as the name indicate this is the tropic cortic, adrenocortico, मतलब इसका टारगेट कौन है बच्चों, ध्यान से देखना, एड्रीनल कॉर्टेक्स। और ये एड्रीनल कॉर्टेक्स को स्टिमुलेट करते हैं, स्टिमुलेट करते हैं to produce, produce only, only glucocorticoids, only glucocorticoids. मतलब ये केवल एड्रिनल ग्लैंड से, देखिए मिनरलोकॉर्टिकॉइड, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड, सेक्स कॉर्टिकॉइड दोनों रिल-, तीनों रिलीज होता है, लेकिन ये एड्रिनल कॉर्टेक्स को स्टिमुलेट करते हैं केवल और केवल ग्लूकोकॉर्टिकॉइड रिलीज करने के लिए। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं melanocyte stimulating hormone. Melanocyte stimulating hormone का टारगेट है, टारगेट है मेलानोसाइट्स, मेलानोसाइट सेल, मेलानिन जो प्रोड्यूस करें, ये क्या करते हैं, मेलानिन को प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है, मेलानिन प्रोड्यूस करने के लिए, ओके, मेलानोसाइट्स को स्टिमुलेट करते हैं। मिले एक चीज़ आप याद रखना, इस मेलानिन का इनहिबिटर है, मेलानिन का इनहिबिटर है मेलाटोनिन। मेरी बात बहुत अच्छी, तो ये किस में रोल प्ले करेंगे, पिगमेंटेशन में, पिगमेंटेशन में। लेकिन मेलाटोनिन, ध्यान से देखना, इस बात को अभी आपको समझना है, जो मेलाटोनिन है, मेलाटोनिन कहाँ से रिलीज होगा, पीनियल ग्लैंड से, अभी हम लोग उसको भी देखेंगे। तो पीनियल ग्लैंड का जो मेलाटोनिन है वो किसका इनहिबिटर है, मेलानिन का। किसका इनहिबिटर है, मेलानिन का। बहुत अच्छे से आपको इस लाइन को याद रखना है। मेलाटोनिन किसका इनहिबिटर है, मेलानिन का। कि मेलानिन आपको पता है पिगमेंट है आपके स्किन में, आपके जो स्किन की डार्कनेस है, स्किन का जो कलर है वो मेलानिन पिगमेंट की वजह से होता है। और इसका एंटागोनिस्टिक इफेक्ट किसके पास है, मेलाटोनिन के पास है, या वी कैन से कि इसका इनहिबिटर मेलाटोनिन है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं प्रोलैक्टिन हार्मोन, ठीक है। प्रोलैक्टिन हार्मोन का टारगेट कौन है, इसका टारगेट है मैमरी ग्लैंड, ठीक है, मैमरी ग्लैंड। ये मैमरी ग्लैंड को स्टिमुलेट करता है, किस लिए स्टिमुलेट करता है, for secretion, sorry for the For synthesis, synthesis of milk, मतलब मिल्क को यहाँ ये मिल्क को बनाने में रोल प्ले करता है। मिल्क देखिए, मिल्क प्रोडक्शन मतलब मिल्क वी कैन से ये सिंथेसिस, सिंथेसिस मतलब प्रोडक्शन एंड मिल्क इजेक्शन दो अलग चीज़ है, मिल्क लेट डाउन अलग चीज़ है, मतलब मिल्क बनना और मिल्क का बाहर आना ब्रेस्ट से वो अलग चीज़ है, उसके लिए अलग hormone रिस्पॉन्सिबल है, वो हम लोग आगे देखेंगे। देखिए अब एक चीज़ आप यहाँ पे ध्यान से समझना है, इसीलिए इसको हम कहते हैं hormone ऑफ मैटरनिटी। इसको हम लोग क्या कहते हैं, hormone ऑफ मैटरनिटी। देखिए hormone ऑफ मैटरनिटी, मैटरनिटी। अब एक चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, इस पीआरएल को अब देखिए जो, जो प्रेग्नेंट लेडी होती हैं, प्रेग्नेंट लेडी में प्रेगनेंसी के थर्ड ट्राइमेस्टर तक मिल्क प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाता है, मिल्क प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाता है, लेकिन मिल्क इजेक्शन नहीं होता, सिक्रीशन नहीं होता उसका। क्यों नहीं होता? क्योंकि जो प्रोजेस्ट्रॉन hormone है, प्रोजेस्टेरॉन, वो पीआरएल को इनहिबिट किए रहता है, वो पीआरएल को इनहिबिट करता है। प्रोजेस्ट्रॉन को हम लोग कहते हैं hormone ऑफ प्रेगनेंसी, ये प्रेगनेंसी को मेंटेन करने वाला hormone है। मेरी बात को अच्छे से समझना। जो प्रोजेस्ट्रॉन, अब आप देखिए प्रोजेस्ट्रॉन का सोर्स कौन है। देखिए फर्स्ट ट्राइमेस्टर में, प्रेगनेंसी के फर्स्ट ट्राइमेस्टर में प्रोजेस्ट्रॉन रिलीज होता है ओवरी से। सेकेंड और थर्ड ट्राइमेस्टर में, मतलब चौथे महीने से लेके नाइन मंथ तक प्रोजेस्ट्रॉन का प्राइमरी सोर्स है प्लेसेंटा। कौन है? प्लेसेंटा। मेरी बात को बहुत अच्छे से समझना है। तो जब प्रोजेस्ट्रॉन है तो वो प्रोलैक्टिन को क्या किए रहता है? इनहिबिट किए रहता है। बहुत अच्छे से समझ रहे हैं, ठीक है ना। अब इसके बाद क्या हुआ कि आ, जब जैसे ही ये क्या होता है, जैसे ही डिलीवरी होती है, डिलीवरी के दौरान जो प्लेसेंटा का कुछ पार्ट बाहर आ जाता है, तो उसके बाद क्या होता है, प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल कम हो जाता है और पीआरएल फ्री हो जाता है, तो मिल्क से प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, बहुत अच्छे से इस बात को समझना है। मैंने अभी एक चीज़ कह दिया था कि मिल्क प्रोडक्शन, हाँ ये चीज़ आप, मैं इसको कोरिलेट कर लीजिएगा, मैंने क्या बोला मैं थोड़ा सा भूल गई हूँ। तो इसका इनहिबिटर कौन है? प्रोजेस्ट्रॉन है। एक और चीज़ आप समझिएगा यहाँ पे, एक और चीज़ समझिएगा कि जो ये पीआरएल है, पीआरएल है वो इनहिबिटर है गोनेडोट्रोपिक hormone का। गोनेडोट्रोपिक hormone आपका कौन है? एफएसएच और एलएच है। ये गोनेडोट्रोपिक hormone को इनहिबिट किए रहता है। पीआरएल क्या करता है? गोनेडोट्रोपिक hormone को इनहिबिट करता है। अब आप ऐसे समझिए कि आ, क्योंकि जो लेडीज़ होती हैं जो प्रेग्नेंट मतलब आफ्टर डिलीवरी सिक्स मंथ तक सिक्स मंथ तक पीआरएल का कंसंट्रेशन काफ़ी ज़्यादा होता है। पीआरएल मतलब प्रोलैक्टिन काफ़ी ज़्यादा सिक्रीट होता रहता है। तो सिक्स्थ मंथ तक गोनेडोट्रोपिक hormone आ, क्या होते हैं, इनहिबिट रहते हैं। जब सिक्स मंथ तक गोनेडोट्रोपिक हार्मोन इनहिबिट रहेंगे तो वहाँ पे, क्योंकि एफएसएच अगर इनहिबिट है तो फॉलिकल स्टिमुलेट नहीं हो पाएगा, तो वी कैन से कि ओव्यूलेशन नहीं हो पाएगा, मतलब गैमेटोजेनेसिस नहीं हो पाएगा तो ओव्यूलेशन नहीं हो पाएगा। तो सिक्स मंथ तक ओव्यूलेशन नहीं होता है तो क्या होता है वहाँ पे, आ, जो हम कह सकते हैं प्रेगनेंसी के चांसेस नहीं हो पाते, मतलब फर्टिलाइजेशन नहीं हो पाते, जिसको हम लोग कहते हैं लैक्टेशनल एमोनेरिया। जब मैं आपको रिप्रोडक्टिव बायोलॉजी पढ़ाऊंगी तो मैं वहाँ पे बताऊंगी इसको क्या कहा जाता है, लैक्टेशनल एमोनेरिया। लैक्टेशनल एमोनेरिया का मतलब है कि ड्यूरिंग इंटेंस फीडिंग जो सिक्स मंथ्स तक होता है, अप्रॉक्सीमेटली सिक्सटी परसेंट फीमेल में होता है, वहाँ पे होता क्या है कि आ, मतलब ये जो फर्टिलाइजेशन पॉसिबल नहीं हो पाता है, ठीक है। तो आ, इसको हम लोग कहते हैं this is the natural contraceptive method. तो पीआरएल किसको इनहिबिट किया जाता है, जीएनएच को। ये बात समझ में आ चुकी है। अब ये जीएनएच क्या है, ठीक है, अब हम लोगों ने क्या पढ़ रखा है, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, मेलानोसाइट पढ़ लिया, ग्रोथ हार्मोन पढ़ लिया, एड्रीनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन पढ़ लिया, पीआरएल पढ़ लिया। अब लास्ट बचा है हमारा ये गोनेडोट्रोपिक हार्मोन, ठीक है ना। तो next is the gonadotropic hormone, next is the GnH. अब ध्यान देना है आपको, जीएनएच आपको पढ़ने के लिए गोनेडोट्रोपिक हार्मोन, इसको हम दो पार्ट में डिवाइड कर दे रहे हैं। एक है, क्योंकि ऐसे आप पढ़ोगे ना तो कंफ्यूजन होगा, गैमेटोकाइनेटिक फैक्टर, एक क्या है गैमेटोकाइनेटिक फैक्टर और दूसरा होता है gamete releasing factor, gamete releasing factor. ऐसे पढ़ोगे ना तो बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं होगा। जो गैमेटोकाइनेटिक फैक्टर है वो है एफएसएच और जो गैमीट रिलीजिंग फैक्टर है वो है एलएच। बहुत अच्छे से समझिए इसको, ठीक है। जो गैमेटोकाइनेटिक फैक्टर का मतलब ये है, ये गैमेटोजेनेसिस की प्रोसेस को स्टिमुलेट करवाता है और ये ये क्या करवाता है, गैमीट को रिलीज करवाने वाली प्रोसेस को स्टिमुलेट करता है। अब हम देखेंगे एफएसएच का मेल में क्या काम है और फीमेल में क्या काम है। तो अगर हम बात करें इन मेल्स इन फीमेल, तो मेल में क्या करता है ये, stimulate the stimulate development of seminiferous tubules, ठीक है ना, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स मतलब जो फॉलिकल्स होते हैं उनको इनका नाम ही है फॉलिकल स्टिमुलेटिंग सेल। और फीमेल में ये क्या करता है, stimulate development of development of follicular cells, follicular cells. बात समझ में आ रही है? तो मेल में ये क्या करेगा, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के डेवलपमेंट को स्टिमुलेट करेगा और फीमेल में ये फॉलिकुलर सेल्स को, ग्राफियन फॉलिकल्स जब बनता है ना वो फॉलिकल स्टिमुलेट मतलब फॉलिकुलर सेल्स को स्टिमुलेट करेगा। इसी तरीके से एलएच का काम मेल और फीमेल में हम लोग देख लेते हैं। तो in male and in female, देखिए मेल में एलएच एफएसएच के साथ मिलकर, एफएसएच के साथ मिलकर स्पर्मेटो जेनेसिस की प्रोसेस को, मतलब स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रोसेस को, या हम सॉरी ये हम क्या कह सकते हैं, स्पर्म, इसको हम कह सकते हैं स्टिमुलेट, या ये क्या है मेल में, हाँ एक चीज़ समझना, मेल में एलएच को हम लोग आईसीएसएच भी कहते हैं, I C S H, interstitial cell stimulating hormone, interstitial cell stimulating hormone. ये क्या करते हैं, एलएच क्या करता है या इंटरस्टिशियल सेल स्टिमुलेटिंग hormone क्या करते हैं, जो लेडिक सेल्स होते हैं, लेडिक सेल्स होते हैं उनको स्टिमुलेट करते हैं टेस्टोस्टेरोन या एंड्रोजन रिलीज करने के लिए। तो stimulate, stimulate Leydig cells, Leydig cells को ही हम और क्या कहते हैं, इंटरस्टिशियल सेल कहते हैं, interstitial cell to stimulate testosterone, testosterone मतलब टू, टू प्रोड्यूस टेस्टोस्टेरोन। और फीमेल में एलएच का काम है, ध्यान से समझना, फीमेल में एलएच ओव्यूलेटरी hormone है, क्या है, ओव्यूलेटरी hormone, ओव्यूलेशन करवाता है। फीमेल में ये ओव्यूलेशन करवाएगा। ओव्यूलेशन का मतलब release of secondary oocyte, not ovum, release of ovum नहीं, ओवम और सेकेंडरी oocyte में बहुत फर्क है। मैं रिप्रोडक्टिव बायोलॉजी पढ़ाऊंगी तो मैं आपको वहाँ पे बताऊंगी। तो देखिए ये मेल में ये क्या करवाता है, ये मेल में इंटरस्टिशियल सेल को स्टिमुलेट करता है टेस्टोस्टेरोन रिलीज करने के लिए। और फीमेल में LH luteinizing hormone is the ovulatory hormone, ovulation के लिए रिस्पॉन्सिबल है, and that is the formation of corpus luteum. क्योंकि देखिए ओव्यूलेशन के बाद ग्राफियन फॉलिकल कार्पस ल्यूटियम में चेंज हो जाता है, तो we can say कि ये क्या करता है, responsible for the formation of corpus luteum, corpus luteum. बात तो समझ में आ रही होगी ना। तो this is all about the pituitary gland. Okay, so आप सॉरी स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले लीजिए फटाफट फटाफट जल्दी से। और एक बार यहाँ पे मतलब कोई कन्फ्यूज़न तो होना नहीं चाहिए, सारी चीज़ें एकदम अच्छे से आपको समझ में आनी चाहिए, सब एकदम ध्यान से इसको समझिए, ठीक है। टेक द स्क्रीनशॉट प्लीज़। और इसके बाद हम लोग चलते हैं, आ, अब हम लोग पोस्टीरियर पिट्यूटरी के hormone को देखते हैं, ठीक है। तो ये सारे एंटीरियर पिट्यूटरी के hormone हैं। Now come to the hormones of posterior pituitary. आप देखिए पोस्टीरियर पिट्यूटरी के hormone दो हैं, पहला है ऑक्सीटोसिन और दूसरा है एडीएच। लेकिन ये पोस्टीरियर पिट्यूटरी के hormone नहीं है भाई, ये पोस्टीरियर पिट्यूटरी से केवल रिलीज होते हैं। ये प्रोड्यूस कहाँ होते हैं, हाइपोथैलेमस में, हमने आपको पहले ही पढ़ा दिया है। ऑक्सीटोसिन इसका आर्टिफिशियल जो फॉर्म होता है इसको हम पिटोसिन भी कहते हैं, ठीक है। जो कभी क्या होता है, लेबर पेन नहीं होता है, जेस्टेशन पीरियड अगर पूरा हो गया, प्रेगनेंसी ड्यूरेशन पूरा हो गया और ऑक्सीटोसिन नहीं प्रोड्यूस होता है तो आर्टिफिशियली ऑक्सीटोसिन दिया जाता है ताकि यूटेराइन मसल का जो कॉन्ट्रैक्शन हो सके और, और बर्थ की प्रोसेस कंप्लीट हो सके, तो उसको हम लोग पिटोसिन कहते हैं, जो आर्टिफिशियली होता है। अब देखिए ऑक्सीटोसिन के कई सारे नाम हैं। पहली बात तो ये मिल्क इजेक्शन hormone है। मिल्क इजेक्शन मतलब ये मिल्क जो इजेक्ट होता है बच्चों में, बच्चे जब ब्रेस्ट सक सक करते हैं तो मिल्क इजेक्शन की प्रोसेस ऑक्सीटोसिन की वजह से होती है। इसको हम मिल्क let down factor भी कहते हैं, मिल्क let down factor भी कहते हैं। इसके अलावा ये बर्थ hormone है। बर्थ hormone क्यों है? क्योंकि देखिए बर्थ hormone क्योंकि है, क्यों क्योंकि ये यूटेराइन मसल के कॉन्ट्रैक्शन को प्रमोट करता है, यूटेराइन मसल कॉन्ट्रैक्शन को प्रमोट करता है ड्यूरिंग द कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है, during the we can say birth, during the time of the birth, okay. और इसके अलावा ये बॉन्डिंग जो बेबी में बॉन्डिंग और बेबी और मदर के बीच में जो बॉन्डिंग है उसके लिए भी रिस्पॉन्सिबल है। अब एक चीज़ मैं आपसे पूछूं कि ऑक्सीटोसिन क्या मेल में, इसे इसे लव एंड अफेक्शन hormone भी कहते हैं, लव एंड अफेक्शन hormone, तो क्या ऑक्सीटोसिन मेल में सिक्रीट नहीं होता? ऐसा नहीं है कि ऑक्सीटोसिन मेल में सिक्रीट नहीं होता, ऑक्सीटोसिन मेल में भी सिक्रीट होता है, लेकिन इसका लिटिल अमाउंट, ठीक है। और जो हस्बैंड वाइफ के बीच में जो बॉन्डिंग होती है वो ड्यू टू द ऑक्सीटोसिन ही होती है। तो लव एंड अफेक्शन hormone इसीलिए इसको कहा जाता है, ठीक है। तो ये मेल में भी होता है लेकिन लिटिल अमाउंट में होता है। तो देखिए एडीएच, ये जो एडीएच है, एडीएच को एंटी डायूरेटिक hormone कहते हैं। एंटी डायूरेटिक, एंटी डायूरेटिक क्यों कहते हैं? क्योंकि ये क्या करता है, prevent diuresis, prevent diuresis. Diuresis का मतलब डाइल्यूट यूरिन होने से रोकता है। अब डाइल्यूट यूरिन होने से रोकता है का मतलब क्या है कि डायूरेसिस का मतलब डाइल्यूट यूरिन। हमने आपको किडनी पढ़ा दिया है, नेफ्रॉन एब्जॉर्प्शन पढ़ाया है। एडीएच क्या करता है, एडीएच नेफ्रॉन के डिस्टल पार्ट से, like DCT onward, DCT onward से वाटर रीअब्जॉर्प्शन को प्रमोट करता है। तो वाटर रीअब्जॉर्ब हो गया तो डायूरेसिस हो नहीं पाएगा, वाटर कहाँ रीअब्जॉर्ब, ब्लड में चला गया। अगर एडीएच की कमी हो जाती है, मेरी बात ध्यान सुनना है, अगर एडीएच की कमी हो गई तो वाटर रीअब्जॉर्प्शन नहीं हो पाएगा। अगर वाटर रीअब्जॉर्प्शन नहीं हो पाएगा तो आपकी यूरिन डाइल्यूट होने लगेगी, हाइपर यूरिया हो जाएगा आपको, यूरिन क्या होगी, काफ़ी डाइल्यूट होगी, जिसकी वजह से डिहाइड्रेशन हो जाता है। तो ये डाइल्यूट यूरिन होने से रोकता है एंटी डायूरेटिक hormone. तो ये क्या करता है, इसका काम आप लिख लीजिएगा कि ये किडनी के डिस्टल पार्ट से, मतलब डीसीटी ऑनवर्ड से वाटर रीअब्जॉर्प्शन को रोकता है, मतलब नेफ्रॉन के डिस्टल पार्ट से। दूसरी चीज़ ये है कि जो एंटी जो डायूरेटिक फैक्टर्स हैं, जैसे temperature is the diuretic factor, Alcohol is the diuretic factor. Temperature मतलब टेम्परेचर अगर कभी काफ़ी बढ़ जाता है तो भी आपको यूरिनेशन बार बार लगती है। क्यों? क्योंकि टेम्परेचर और अल्कोहल अल्कोहल कंज्यूम करने वाला इंसान भी बार बार यूरिनेट करता है। ऐसा इसलिए होता है कि जो टेम्परेचर और अल्कोहल हैं वो एडीएच को सप्रेस कर देते हैं। कॉफ़ी हो गया, कॉफ़ी हो गया, ठीक है ना, तो चाय, कॉफ़ी, जो आपके सॉफ्ट ड्रिंक्स होते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह, ये सब डायूरेटिक फैक्टर हैं और ये क्या करते हैं, एडीएच को सप्रेस कर देते हैं, जिसकी वजह से वाटर रीअब्जॉर्प्शन नहीं हो पाता है और फिर यूरिन डाइल्यूट होती है या ज़्यादा यूरिन होती है, ठीक है। तो ये है डायूरेटिक। और इसकी वजह से, इसकी वजह से अगर एडीएच की डिफिशियंसी हो गई, एडीएच की डिफिशियंसी हुई तो बताइए क्या हो गया, यही तो हमने लिखा था डायबिटीज, डायबिटीज इंसिपिडस, इंसिपिडस। देखिए डायबिटीज दो है, डायबिटीज एक मेलाइटस होता है, एक इंसिपिडस। इंस, इंसिपिड का मतलब होता है टेस्टलेस, टेस्टलेस का मतलब यहाँ से टेस्ट करने से नहीं है, टेस्ट का मतलब यहाँ पे ये यूरिन काफ़ी डाइल्यूट हो जाती है, यूरिन अपने ओरिजिनल कलर से या जो ओरिजिनल कंपोजिशन है उससे काफ़ी डाइल्यूट हो जाती है, इसीलिए इसको टेस्टलेस कहा जाता है, डायबिटीज़ इंसिपिडस, ठीक है। सो एडीएच की डिफिशियंसी से जो डायबिटीज़ है वो क्या है, डायबिटीज़ इंसिपिडस। तो this is all about the hormone of the pituitary gland. Now come to the pineal gland, जल्दी से देख लेते हैं इसको। पीनियल, पीनियल ग्लैंड <clears throat> इसकी ओरिजिन भी मैंने आपको बता रखी है कि इसकी ओरिजिन भी कैसी होती है, एक्टोडर्मल होती है। Located on the dorsal side of the forebrain, ये आपको याद रखना है, dorsal side of forebrain. अब इसके बारे में आपको दो तीन बातें बहुत अच्छे से बताऊंगी, वो आपको याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा this is the second smallest endocrine gland, second smallest endocrine gland, ये सबसे दूसरी छोटी एंडोक्राइन ग्लैंड है। इसका साइज काफ़ी छोटा होता है और होता क्या है, ये डिजनरेट हो जाती है धीरे धीरे, डिजनरेट हो जाती है आफ्टर फोर्टीन ईयर्स। फोर्टीन ईयर्स के बाद इसका डिजनरेशन स्टार्ट हो जाता है, डिजनरेशन धीरे धीरे डिजनरेट हो जाती है और एक बहुत ही डिजनरेशन के बाद एक काफ़ी मतलब हम कहते हैं कि सैंड लाइक स्ट्रक्चर, सैंड के फॉर्म में पड़ी रहती है, जिसको हम लोग कहते हैं थर्ड, थर्ड आई भी इसको कहा जाता है, या फिर इसको हम कहते हैं सैंड, या फिर इसको हम ब्रेन सैंड कहते हैं। क्या कहते हैं, ब्रेन सैंड। आफ्टर डिजनरेशन इसको हम लोग ब्रेन सैंड कहते हैं। पहले लोगों का मानना था कि ये तीसरी आंख है, तीसरी आंख, इसको थर्ड आई भी कहते थे, थर्ड आई। जैसे, जैसे देखिए आपके पिट्यूटरी ग्लैंड को हाइपोफाइसिस कहा जाता था, इसीलिए इस, इसको, क्योंकि ये आपकी पिट्यूटरी ग्लैंड, आपकी पिट्यूटरी ग्लैंड, मेरी बात ध्यान सुनना है, हाइपोथैलेमस के नीचे थी, इसलिए उसको हाइपोफाइसिस कहते थे, मतलब डायनसेफेलॉन के एकदम नीचे थी। लेकिन पीनियल ग्लैंड पीनियल ग्लैंड जो है ना वो डायनसेफेलॉन के एकदम ऊपर होती है, इसलिए इसको एपीफाइसिस भी कहते हैं। एपीफाइसिस क्या कहते हैं? एपीफाइसिस सेरिब्राई, सेरिब्राई सेरिब्रम में होती है ना, इसलिए इसे एपीफाइसिस सेरिब्राई भी कहते हैं। तो ये सब इसके नाम हो गए, third eye, brain and after degeneration. अब हम देखते हैं इसका जो hormone है वो hormone है मेलाटोनिन। क्या है? मेलाटोनिन। पहले हम ये देखते हैं कि मेलाटोनिन का काम क्या क्या है। तो आप एक चीज़ समझना कि जो मेलाटोनिन है, या हम कह सकते हैं पिट्यूटरी ग्लैंड का जो एक्टिवेशन है, ये डार्क में ज़्यादा एक्टिवेट होता है as compare to light. Light में ये कम एक्टिवेट होता है। तो डार्क में ये ज़्यादा एक्टिवेट होता है, लाइट में ये कम एक्टिवेट होता है। तो वी कैन से कि जो मेलाटोनिन का सिंथेसिस है डार्क में ज़्यादा होगा, डार्क में ज़्यादा होगा और लाइट में कम होगा। यही है ना मेलाटोनिन का सिंथेसिस डार्क में। देखिए ये एरो, कई सारे एरो का मतलब ज़्यादा, ये कम। मेलाटोनिन, और मेलाटोनिन क्या करता है? मेलाटोनिन क्या करता है? ये आपके स्लीप वेक साइकिल को, स्लीप वेक साइकिल को रेगुलेट करता है। जो आपकी स्लीपिंग पैटर्न है, जिसको आप ट्वेंटी फोर आवर्स रिदम जो है, ट्वेंटी फोर आवर्स रिदम को मेंटेन करता है, या डाईअर्नल साइकिल, डाईअर्नल साइकिल को ये क्या करता है? मेंटेन करता है। पहली तो प्रॉपर्टी इसकी ये हो गई, sleep wake cycle, twenty four hours rhythm, ठीक है ना, और डाईअर्नल साइकिल, क्योंकि आपको पता है जो नींद है वो आपको डार्क में ज़्यादा आती है, ठीक है, तो इसी यही रीज़न है मेलाटोनिन डार्क में ज़्यादा प्रोड्यूस होता है। दूसरी चीज़, ये पिगमेंटेशन, पिगमेंटेशन को भी प्रमोट करता है। अब ये समझना पिगमेंटेशन को ये कैसे कंट्रोल करता है, एक एक पॉइंट एनसीईआरटी का मैं बता रही हूँ, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि melatonin is the inhibitor of melanin. ये किसका इनहिबिटर है? मेलानिन। मतलब अगर मेलाटोनिन ज़्यादा होगा तो मेलानिन काफ़ी कम होगा। जैसे मैं एक एग्जांपल से आपको बताती हूँ कि जो केव ड्वेलर्स होते हैं, जो गुफाओं में रहने वाले एनिमल्स होते हैं या जो बहुत डार्क प्लेस पे रहने वाले एनिमल्स होते हैं, उनकी उनके उनके स्किन का कलर काफ़ी लाइट होता है, पिगमेंटेशन काफ़ी कम होता है उनमें। क्यों? क्योंकि डार्क जगह पे है तो मेलाटोनिन काफ़ी ज़्यादा प्रोड्यूस होगा, और मेलाटोनिन ज़्यादा प्रोड्यूस होगा तो वो मेलानिन को सप्रेस किए रहेगा, जिससे उसके उनके स्किन का कलर काफ़ी लाइट होता है। ये बात तो समझ में आ गई। तो ये पिगमेंटेशन में भी रोल प्ले करते हैं। इसके अलावा ये मेंस्ट्रुअल साइकिल को भी कंट्रोल करते हैं। क्या करते हैं? मेंस्ट्रुअल साइकिल को भी कंट्रोल करते हैं। ये मेटाबॉलिक रिएक्शंस को भी कंट्रोल करते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा इनके इफेक्ट्स हैं, ठीक है ना। तो सब समझना है, pigmentation, sleep wake cycle, menstrual cycle. एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, पिट्यूटरी ग्लैंड ना एंटी प्यूबर्टी hormone है, एंटी प्यूबर्टी hormone है, मतलब ये प्यूबर्टी को रोकता है, प्यूबर्टी को रोकता है, प्यूबर्टी को रोकता है। कहने का मतलब ये है कि जो पिट्यूटरी, ये सॉरी पीनियल ग्लैंड है, ये भी जीएनआरएच को सप्रेस किए रहता है। क्या होता है? जीएनआरएच को सप्रेस किए रहता है। और जब आपका 14 इयर्स के बाद, मतलब G N H, G N H gonadotropic hormone, जो 14 इयर्स के बाद, 14 इयर्स के बाद जब ये डिजनरेट होता है, मेरी बात समझ में आ रही है मैं क्या कह रही हूँ, ये एंटी प्यूबर्टी hormone है। 14 इयर्स के बाद, 14 इयर्स के बाद जब आपका, हम कह, क्या कह रहे थे, जब आपका ये पीनियल ग्लैंड डिजनरेट होने लगता है तब जीएनआरएच फ्री हो पाता है और तब जाके ये फॉलिकल स्टिमुलेटिंग hormone और एलएच अपना एक्शन कर पाते हैं, तब जाके प्यूबर्टी स्टार्ट होती है। यही रीज़न है, यही रीज़न है कि पीनियल ग्लैंड जब तक है तब तक पिट्यूटरी, सॉरी जो प्यूबर्टी है वो नहीं आ पाती है। एक और रीज़न मैं बताऊं, जो आपने कभी सुना होगा जो बाई बर्थ ब्लाइंड होते हैं, जो बाई बर्थ ब्लाइंड होते हैं, जो जन्म से ब्लाइंड होते हैं, उनमें प्यूबर्टी काफ़ी जल्दी आती है। प्यूबर्टी काफ़ी जल्दी आती है, इसका मतलब ये है कि उनमें प्यूबर्टी बहुत जल्दी आ जाती है। इसका मतलब ये है कि आप समझेंगे कि जो बाई बर्थ होते हैं उनकी जो आईज़ होती है, प्यूपिल ऑल टाइम डायलेट रहती है। एक मिनट, मैं क्या कह रही थी, हाँ, उनकी प्यूपिल क्या होती है, ऑल टाइम डायलेटेड रहती है। हम्म, तो मैं कुछ यहाँ पे बता रही थी कि ये जो मेलाटोनिन है वो जीएनआरएच को क्या किए रहता है, सप्रेस किए रहता है। हाँ, ये चीज़ समझना है आपको। तो उनकी प्यूपिल क्या होती है, पूरे टाइम डायलेटेड रहती है। हमारी प्यूपिल क्या है, लाइट के रिस्पॉन्स में कॉन्स्ट्रिक्ट होती है, डायलेट होती रहती है, मैंने आपको पढ़ा है। लेकिन उनकी प्यूपिल हमेशा डायलेटेड रहती है। तो उनकी रेटिना पे, उनके अंदर जो लाइट है वो ज़्यादा एंटर करता है। भाई हमारे ब्रेन में पूरी लाइट कहाँ से जा रही है, ठीक है, तो उनकी जो उनके अंदर लाइट ज़्यादा स्ट्राइक करता है रेटिना पे, मतलब वहाँ अगर लाइट ज़्यादा है तो मेलाटोनिन काफ़ी कम या ना के बराबर सिक्रीट होता है। मेलाटोनिन जब कम रहेगा तो वो प्यूबर्टी, वो क्या रहेगा, जीएनआरएच को सप्रेस नहीं कर पाएंगे और वहाँ पे प्यूबर्टी काफ़ी जल्दी आ जाती है। ये रीज़न होता है, you can correlate it, ठीक है ना, आप इसको बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। तो this is all about the pineal gland, ये हो गया। चलिए अगली ग्लैंड मैं जल्दी से बता दूं। अगली ग्लैंड हम लोगों को पढ़ना है, that is the thyroid gland.
Thyroid gland. अब ध्यान दीजिए कि जो थायराइड ग्लैंड है ये कहाँ होती है? Either side of trachea, either side of trachea. पहले लोकेशन आपको पता होना चाहिए। बाईलोब्ड होती है, बाईलोब्ड होती है कुछ ऐसे, ठीक है। और बाईलोब्ड होने की वजह से जो ये जंक्शन होता है इसको हम लोग कहते हैं इस्थमस। अब याद रखना, इस्थमस का मतलब होता है कनेक्शन। आप वहाँ पे भी पढ़ेंगे, फेलोपियन ट्यूब में भी एम्पुलरी इस्थमस जंक्शन होता है ना, जो जो दो पार्ट को जोड़ने का जो पार्ट होता है उसको हम लोग इस्थमस कहते हैं। इनके अंदर ही पैराथायराइड ग्लैंड होते हैं, हर लोब में दो पैराथायराइड। तो this is the thyroid lobe, ये क्या है? थायराइड लोब है, और इसके अंदर क्या है? ये चार आपके पैराथायराइड, तो दो थायराइड लोब हो गए और ये क्या हो गए, कितने पैराथायराइड ग्लैंड हो गए? चार, ठीक है ना, याद है। अब मैं एक थायराइड लोब को अगर मैं कट करूं, एक थायराइड लोब को अगर, ये स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा, मुझे जल्दी पढ़ाना है। एक थायराइड लोब को अगर मैं कट करूं तो आपको स्ट्रक्चर कुछ ऐसा दिखने जा रहा है, स्ट्रक्चर कुछ ऐसा दिखेगा आपको, स्ट्रक्चर दिखेगा कुछ ऐसा जिसमें कई सारे फॉलिक्यूल्स मिलेंगे आपको। तो ये कई सारे फॉलिक्यूलर सेल्स मिलेंगे आपको, ठीक है, कई सारे थायराइड फॉलिकल्स मिलेंगे, और ये हो गया फॉलिकल्स। यहाँ पे ब्लड वेसल्स मिलेंगी आपको, ऐसे ब्लड वेसल्स मिलेंगे, बीच में कुछ ऐसे ग्रुप ऑफ सेल्स मिलेंगे। अब ये जो थायराइड फॉलिकल्स हैं ये फॉलिकुलर सब्सटेंसेस भरे होते हैं, यहाँ पे ये फॉलिकुलर सब्सटेंसेस भरे होते हैं, फॉलिकुलर सब्सटेंसेस। तो this is the thyroid follicle, this is the thyroid follicles, ठीक है ना, and this is the thyroid follicular substance, follicular substance, follicular substance, जिसमें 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 एक बड़ा इंपॉर्टेंट ग्लाइकोप्रोटीन होता है, बड़ा इंपॉर्टेंट ग्लाइकोप्रोटीन होता है, बहुत अच्छे से समझना, जिसको हम कहते हैं थायरोग्लोब्यूलिन, टीजी। क्या कहते हैं? थायरोग्लोब्यूलिन, टीजीबी या थायरोग्लोब्यूलिन, थायरोग्लोब्यूलिन, ग्लोव्यू ग्लो ग्लो ग्लोब्यूलिन। अब चीज़ों को बस समझते जाना है। जब आप थायराइड फॉलिकल के अंदर देखेंगे तो वहाँ पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट अमाइनो एसिड या वी कैन से प्रोटीन्स होता है, ग्लाइकोप्रोटीन, जिसको हम कहते हैं थायरोग्लोब्यूलिन, ठीक है। यहाँ तक बात समझ में आ चुकी है। ये बीच में जो इस तरीके से सेल्स दिखाई देते हैं इनको हम लोग कहते हैं पैराफॉलिकुलर सेल्स। क्या कहते हैं? पैराफॉलिकुलर सेल्स या सी सेल, ठीक है, सी सेल्स जो कि सिक्रीट करते हैं Calcitonin hormone. क्या क्या सिक्रीट करते हैं? Calcitonin hormone. क्योंकि हमें पता है कि यहाँ से दो टाइप के hormone सिक्रीट होते हैं, आयोडाइज्ड और नॉन आयोडाइज्ड। सो ये Calcitonin hormone सिक्रीट करते हैं। और अब हम लोग देखते हैं कि इस थायरोग्लोब्यूलिन का काम क्या है।
इस थायरोग्लोबुलिन का काम क्या है? तो देखिए अभी हमें पता चल चुका है कि अब देखेंगे हम, ये हमारा एक थायराइड फॉलिकल हो गया है, इसमें ये ये सेल्स हैं, ये फॉलिकुलर सेल्स जो भी है ये आपको पता है। ये थायरोग्लोब्यूलिन एक प्रोटीन है, ठीक है ना, प्रोटीन है तो इस तरीके से अमाइनो एसिड्स इस पे लगे रहते हैं। क्या लगे रहते हैं? अमाइनो एसिड्स लगे रहते हैं। और ये क्या करते हैं, ये आयोडीन से बाइंड करते हैं। आयोडीन बाहर से आता है और ये आयोडीन आता है इस थायरो टीजीबी है, ये टीजीबी थायरोग्लोबुलिन में। अब अगर ये प्रोटीन है तो इसके पास कुछ टायरोजिन अमाइनो एसिड होंगे। मान लीजिए यहाँ पे टायरोजिन है, यहाँ पे टायरोजिन है, यहाँ पे टायरोजिन है, तो आयोडीन आके एक आयोडीन मॉलिक्यूल बाइंड कर लिया और किसी किसी टायरोजिन से दो आयोडीन बाइंड कर लेता है, ठीक है। अगर एक आयोडीन बाइंड किया, ठीक है, तो इसको हम लोग कहते हैं टी वन, क्या कहते हैं, T one, T one, okay. और अगर दो आयोडीन बाइंड किया तो इसको हम कहते हैं टी टू। तो ये हो गया मोनो आयोडोथायरोनिन, ये क्या हुआ, मोनो आयोडोथायरोनिन, और this is the di iodothyronine, ठीक है, डाई आयोडोथायरोनिन। मेरी बात एकदम अच्छे से समझना है। तो हुआ क्या, आयोडीन इससे बाइंड किया इसके टायरोजिन रेजिड्यू से, और अगर एक, एक थायरोग्लोबिन के एक टायरोजिन से एक आयोडीन बना तो वो मोनो आयोडोथायरोनिन बन गया, ये डाई आयोडो। अब mono iodothyronine plus di iodothyronine मिलके बना लेते हैं T three tri iodothyronine, tri iodothyronine, और दो डाई आयोडोथायरोनिन मिलके बना लेते हैं T four tetra iodothyronine, tetra iodothyronine. इसी को टी फोर को ही हम लोग कहते हैं थायरॉक्सिन। क्या कहते हैं, थायरॉक्सिन। और याद रखना, अब याद रखना टी फोर, टी फोर ज़्यादा सिक्रीट होता है as compare to T three, ठीक है। लेकिन फंक्शनल, ये सिक्रीशन के बेसिस पे, ये सिक्रीशन में है बात करें, फंक्शन के बेसिस पे T three is more functional than we can say T four. Effect दोनों का लगभग सेम है। ये ज़्यादा पोटेंट कौन होता है, ज़्यादा पोटेंट होता है टी थ्री, और ज़्यादा सिक्रीट कौन होता है, ज़्यादा सिक्रीट होता है टी फोर, और ज़्यादा रिसेप्टर होते हैं टी थ्री के, टी थ्री के रिसेप्टर काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो this is all about the thyroxine, है ना। ये आयोडाइज्ड hormone हो गया, स्टेरॉयडल hormone हमने पढ़ाया था आपको। तो अब इनके काम क्या क्या है, थायरॉक्सिन के काम क्या क्या है, तो एक तरफ हम लोग थायरॉक्सिन के काम देख लेते हैं। तो थायरॉक्सिन का पहला काम ये है, सबसे पहला काम है to regulate the basal metabolic rate. दूसरा काम है टिश्यू डिफरेंशिएशन, ठीक है ना। और तीसरा काम है सबसे important, to control the metabolism, मेटाबॉलिज्म <coughs> बहुत ही इम्पॉर्टेंट फंक्शन है, इसको आपको याद रखना होगा। Metabolism is very very important function of the we can say thyroid gland, ठीक है ना, या थायरॉक्सिन hormone. तो आप सारे काम इसके आपको याद होना चाहिए, सारे काम आपको इसके याद होना चाहिए। अब देखिए जैसे अब अब और क्या करता है ये, और क्या करता है, तो आप एक चीज़ समझ लेना यहाँ पे, जो ये सोडियम पोटेशियम पंप को एक्टिवेट कराता है। टिश्यू डिफरेंशिएशन, टिश्यू डिफरेंशिएशन का मतलब ये है कि ये क्या करता है, आपने देखा होगा कि टैडपोल से ये फ्रॉग, टैडपोल, अगर आप क्या करते हो, टैडपोल आपको पता है कि जो फ्रॉग का लार्वा है टैडपोल है, उसको अगर आप आयोडीन बाहर निकाल के आयोडीन वाटर में रख देते हो तो फ्रॉग में कन्वर्ट हो जाता है, उसका मेटामॉर्फोसिस हो जाता है। तो टिश्यू डिफरेंशिएशन ही तो वहाँ पर ना, तो ये क्या करता है, टैडपोल को फ्रॉग में कन्वर्ट करता है, मतलब मेटामॉर्फोसिस में बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। मैं देखना चाहती हूँ कि आपके एनसीईआरटी में इसके क्या-क्या रोल दिए हैं। हम्म, तो metabolism support the process of RBC formation, तो ये आरबीसी फॉर्मेशन में भी रोल प्ले करता है। मैं बहुत सारे रोल बता देती हूँ, लेकिन मैं यहाँ पे देखना चाहती हूँ metabolism of carbohydrate, fat, carbohydrate, fat and proteins के मेटाबॉलिज्म को प्रमोट करता है। सबके मेटाबॉलिज्म बहुत इंपॉर्टेंट है। Maintain the water and electrolytic balance, ठीक है ना, ये वाटर एंड इलेक्ट्रोलाइटिक बैलेंस को मेंटेन करता है, ठीक है। और इसके अलावा इसमें क्या दिया है, हम्म, तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे बस जितना दिया है एनसीईआरटी में उसको याद रखिए, नहीं तो बहुत ज़्यादा ताम-झाम हो जाएगा, वो आप कवर नहीं कर पाओगे। तो BMR, basal metabolic rate, tissue differentiation, metabolism, सारे पॉइंट एनसीईआरटी के रट डालो, आरबीसी फॉर्मेशन, वाटर और इलेक्ट्रोलाइटिक बैलेंस। ओके, याद आ गया, ये समझ में आ गया, ठीक है। इसके अलावा, इसके अलावा एक, अ, दूसरा hormone, अच्छा हम इसके डिफिशियंसी मतलब इसके डिसऑर्डर्स अगर बता दूं आपको, तो डिसऑर्डर्स में आपको देखो इसके हाइपोसिक्रीशन डिसऑर्डर में मैं लिखती जा रही हूँ, हाइपोसिक्रीशन, हाइपोसिक्रीशन और इसके हाइपर सिक्रीशन से क्या होगा। अब ये आपके एनसीईआरटी में नहीं है, लेकिन दो मिनट के काम में आपको स्किप नहीं करना चाहिए। देखिए समझदारी ये नहीं है कि जो एनसीईआरटी में बस वही पढ़ो, उससे रिलेटेड चीज़ें आपको पढ़नी चाहिए। ओके, क्योंकि एग्जामिनर ने नहीं कहा है कि हम थायरॉ-, थायराइड के डिसऑर्डर्स नहीं देंगे। तो बस सिंपल सी बात है। देखिए कभी आप लोगों ने सुना है ग्वाइटर?
ग्वाइटर सुना होगा ना, ग्वाइटर। या फिर आप चलिए, आपको जितनी चीज़ें मैं बताने जा रही हूँ पहले वो समझ लें। सिंपल ग्वाइटर, क्रेटिनिज्म सुना है, ध्यान से समझिए। अभी अगर इसका, अगर इसकी थायरॉक्सिन की डिफिशियंसी हो गई तो क्रेटिनिज्म हो जाता है। क्रेटिनिज्म को हम लोग कहते हैं थायराइड ड्वार्फ। ये क्या होता है? ड्वार्फिज्म ही होता है। और ड्वार्फिज्म तो है, ये ड्वार्फिज्म तो है, ध्यान से समझना, लेकिन ये मेंटली रिटार्टेड भी है, ये मेंटली रिटार्टेड भी है। मैंने एक चीज़ आपको बताया था कि जो पिट्यूटरी ड्वार्फ होते हैं वो मेंटली नॉर्मल होते हैं, सेक्सुअली नॉर्मल होते हैं, और ये स्टेराइल भी होते हैं, ठीक है। इनकी हाइट भी कम होती है, फोर फीट के से नीचे ही होती है। तो क्रेटिनिज्म जो होते हैं ना वो इनके हाइपर सिक्रेशन से होते हैं, मेंटली रिटार्टेड होते हैं। एडल्ट में ये क्या होता है, एडल्ट में, एडल्ट में अगर इसकी डिफिशियंसी, ये, ये अर्ली एज में हुआ, ये अर्ली एज में हुआ, ये अर्ली एज में हुआ, ठीक है। एडवांस एज की अगर हम बात करें, एडवांस एज की बात करें तो वहाँ पे मिक्सोइडिमा होता है, मिक्सोइडिमा, मिक्सोइडिमा होता है। यही बस आप इतना समझ लीजिए कि इनकी जो स्वेलिंग्स, एडिमा का मतलब ये होता है स्वेलिंग्स, तो वहाँ पे स्वेलिंग्स हो जाती है। अब हम इसकी हाइपर सिक्रेशन, जैसे आप लोग पढ़ते हो एंडेमिक ग्वाइटर, ठीक है ना, एंडेमिक ग्वाइटर या सिंपल ग्वाइटर। अब देखिए दोनों सिंपल ग्वाइटर और एंडेमिक ग्वाइटर में फ़र्क क्या है, सिंपल ग्वाइटर या एंडेमिक ग्वाइटर में फ़र्क क्या है, दोनों आयोडीन की डिफिशियंसी से होता है, आयोडीन की डिफिशियंसी से होता है। आप इसको समझना। अगर देखो भाई सिंपल सी बात है, आपके जो ये फॉलिकल्स हैं वो फूल जाते हैं ग्वाइटर। अब आप सोचो कि आयोडीन की कमी हुई तो ये आयोडीन की कमी हुई तो फॉलिकुलर सेल्स क्या होते हैं, अपने साइज़ को बढ़ा देते हैं ताकि ब्लड वहाँ पे ज़्यादा जाए और आयोडीन की सप्लीमेंट हो सके। तो फॉलिकल्स के अपने साइज़ को बढ़ा देंगे तो जो ये यहाँ पे ग्वाइटर हो जाएगा, आपको ये फूल जाएगा, इसको कहते हैं सिंपल ग्वाइटर। सिंपल ग्वाइटर और एंडेमिक ग्वाइटर एक ही चीज़ है, लेकिन सिंपल ग्वाइटर किसी को भी हो सकता है, कभी भी हो सकता है। और इसका रीज़न क्या है, आयोडीन की कमी। आप अगर अपने डाइट में आयोडीन कम लेते हो तो। एंडेमिक, अब देखिए एंडेमिक का मतलब क्या होता है, अगर कोई डिसऑर्डर, अगर कोई डिजीज़ या डिसऑर्डर किसी एक पर्टिकुलर जगह पे हो रहा है और जनरेशन आफ्टर जनरेशन रिपीट हो रहा है, जैसे पैंडेमिक का मतलब थ्रू आउट द वर्ल्ड, जैसे कोविड की बात अगर हम करें तो कोविड क्या एक पैंडेमिक डिजीज़ है ना, पूरा वर्ल्ड। एपिडेमिक का मतलब काफ़ी ज़्यादा जगहों पे हो एपिडेमिक, लेकिन पैंडेमिक का मतलब पूरा विश्व, और एंडेमिक का मतलब किसी particular, restricted to a particular place. और वो जनरेशन आफ्टर जनरेशन क्यों रिपीट हो रहा है, क्योंकि शायद हो सकता है वहाँ के साल्ट में, वहाँ के वाटर में आयोडीन डिफिशियंसी है ही।
और इसी वजह से वहाँ पे जनरेशन आफ्टर जनरेशन ये रिपीट हो रहा है। तो एंडेमिक ग्वाइटर का मतलब किसी पर्टिकुलर प्लेस पे ये ग्वाइटर हो, क्योंकि वहाँ की सॉइल और वहाँ के वाटर में आयोडीन की डिफिशियंसी है ही। ओके, ये सब हो गया। एक और होता है इसकी डिफि, ये हाइपोसिक्रीशंस मैं बता रही हूँ, हॉसीमोटो डिसऑर्डर, हॉसीमोटो डिसऑर्डर्स, ठीक है ना, हॉसीमोटो डिसऑर्डर, इसको हम कहते हैं suicide of the thyroid, suicide. इसमें भी क्या होता है, देखिए ये एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है। क्या है? Auto immune disorder. अब मैं आपको एक बात बता दूं कि ऑटो इम्यून डिसऑर्डर जो भी होंगे, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर जो भी होंगे, बस एक बात को मैंने नोटिस करना कि ऑटो इम्यून डिसऑर्डर जो भी होंगे उनमें किसी पर्टिकुलर, किसी पर्टिकुलर चीज़ के अगेंस्ट एंटीबॉडी बनेगा, किसी पर्टिकुलर सब्सटेंस के अगेंस्ट एंटीबॉडी बनेगा। अगर किसी पर्टिकुलर सब्सटेंस के अगेंस्ट एंटीबॉडी बन रहा है तो वो उसको डिस्ट्रॉय करेगा। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे थायरोग्लोब्यूलिन का एंटी एंटीबॉडी बन जाता है, ठीक है ना, थायरोग्लोब्यूलिन का एंटी एंटीबॉडी बन जाता है और वो थायरोग्लोब्यूलिन को नष्ट करने लगता है, किल करने लगता है। ऑटो इम्यून डिसऑर्डर का मतलब आपकी ही इम्यूनिटी, आपके, आपके ही इम्यूनिटी आपको, आपकी जो हम कह सकते हैं कि, आ, इसके भी कह सकते कि आपकी बॉडी के जो भी सेल्स हैं उसको वो क्या करने लगेगा, किल करने लगेगा। ऑटो इम्यून डिसऑर्डर, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, थायरोग्लोब्यूलिन के अगेंस्ट एंटीबॉडी बनने लगता है ब्लड में और वो थायरोग्लोब्यूलिन को डिस्ट्रॉय करने लगता है, जिससे थायरॉक्सिन नहीं बन पाता है, ठीक है ना। तो ये हॉसीमोटो डिजीज डिसऑर्डर है। सेम इसी तरीके से हाइपर सिक्रीशन से एक प्रॉब्लम होती है जिसको हम कहते हैं exophthalmic goitre, exophthalmic goitre, exophthalmic goitre. अब आप ये देखिए, ये भी एक ग्वाइटर है। यहाँ पे अब क्या होता है, यहाँ पे आपकी जो थायराइड फॉलिकल हैं वो बढ़ जाती हैं, काफ़ी साइज़ में बढ़ जाती हैं ड्यू टू द, अब फॉलिकल्स काफ़ी बढ़ जाती हैं जिसकी वजह से थायरॉक्सिन काफ़ी ज़्यादा प्रोड्यूस होने लगता है। और जब थायरॉक्सिन काफ़ी ज़्यादा प्रोड्यूस होने लगता है तो इसका इफेक्ट ज़्यादा होने लगता है, और जिसकी वजह से क्या होता है, जिसकी वजह से आपकी जैसे आइज़ हो गई वो बल्ज्ड हो जाती है, ठीक है, एक्सोप्थैल्मिक ग्वाइटर, आइज़ बल्ज हो जाती है। इसको हम लोग और क्या कहते हैं, इसको शायद हम लोग कहते हैं, एक और नाम दिया जाता है ग्रेव्स डिसऑर्डर। क्या कहते हैं इसको, ग्रेव्स डिसऑर्डर, ग्रेव्स डिजीज़। तो ये सारी चीज़ें हैं, ये है थायरॉक्सिन। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही, अगले लेक्चर में हम लोग आगे वाले टॉपिक को कवर करेंगे। तो सो एक बार अच्छे से पढ़ लीजिए।